नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। बीजेपी सरकार में उत्तर प्रदेश में अब तक कई जगहों के नाम बदले जा चुके हैं। कई शहर, रेलवे स्टेशन और शहरों के अंदर की जगह के नाम भी बदले जा चुके हैं। अब यूपी के मुजफ्फरनगर का नाम बदले जाने की मांग उठ रही है। ये मांग किसी और ने नहीं बल्कि खुद केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने उठाई है। गिरिराज सिंह ने मुजफ्फरनगर जिले का नाम बदलने की पैरवी की है। बीजेपी नेता ने कहा कि 75 साल हो चुके हैं, अब मुजफ्फरनगर नाम अच्छा नहीं लगता, मुगलों की निशानी को अब मिट जाना चाहिए। तो आज किस्सा यूपी का में इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राजीव जी, क्या नाम बदलने से मुगलों की निशानी मिट सकती है?
देखिए, नाम से ही निशानी का संबंध है।
जी।
नाम में क्या रखा है ये बातें जिस समय बताई गई थी उस समय इसके ऊपर चर्चा नहीं की गई, क्योंकि नाम और पहचान व्यक्ति हो, शहर हो, समुदाय हो, सबके लिए महत्वपूर्ण होता है।
जी।
अगर नाम न हो तो फिर धर्म में विविधता भी न होगी।
जी।
क्या इस्लाम, ईसाई, क्रिश्चियन, यहूदी, बहावी या फिर सनातन धर्म की बात करते हैं, जो आध्यात्मिक तरीके होते हैं वो कहीं न कहीं एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं, लेकिन सांस्कृतिक पहचान, जीवन शैली, जीने का तरीका, खाने का तरीका, रहने का तरीका, तो नाम और पहचान, ये जो सारी चीजें होती है, इसी से पता चलता है कि आपके जो इंडिजिनस कल्चर है, आंतरिक संस्कृति है, जो देश की पहचान है, वो किस दिशा में जा रही है और जो विदेश से उधार लिए गए पहचान है वो किस आधार पर यहां पर बनी हुई है।
जी। जी। जी।
अब भारत की बात होती है, भारत में संस्कृतियों का संघर्ष रहा है, जो 500 सालों से ज्यादा इस्लामिक शासन रहा यहाँ के कुछ हिस्सों पर। उसके बाद इन लोगों ने इस्लाम की बात नहीं की, बल्कि इन्होंने अरबी संस्कृति को हिंदुस्तान के ऊपर थोपा, क्योंकि धर्म अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरीके से रहते हैं, लेकिन वहां पर सांस्कृतिक पहचान उसकी अपनी पहचान होती है जो सदियों में बनते हैं और वो पहचान बनी रहनी चाहिए। अगर धर्म की बात करें तो इंडोनेशिया मुस्लिम मुल्क है, वहां पर इस्लाम का सबसे ज्यादा मानने वाले लोग रहते हैं, लेकिन उसकी सांस्कृतिक पहचान अरब से नहीं है।
जी। जी।
वहां के लोगों का नाम सऊदी अरब जैसे नहीं होते हैं और वहां पर जो रहने सहने खाने पीने और दूसरे तरीके हैं, यहां तक कि वहां रामायण से जुड़ी हुई कथाएं नाटक का हिस्सा होता है, संस्कृति की पहचान होती है।
जी।
जैसे पिछले दिनों इस बात की काफी चर्चा हुई कि वहां पर नोट के ऊपर भगवान गणेश की फोटो लगी हुई है, तो ये सांस्कृतिक पहचान कहते हैं जो धर्म से बदलने के बावजूद भी संस्कृति का वो हिस्सा रहता है।
जी जी।
हिंदुस्तान में ये नहीं हुआ। हिंदुस्तान में क्या हुआ कि धर्म जो परिवर्तित हुए, यानी कि यहाँ के हिंदुओं को जो मुसलमान बनाया गया तलवार के जोर से, वो धीरे-धीरे वो मुसलमान यहाँ की संस्कृति से दूर होकर अरब की संस्कृति के नजदीक हो गए।
जी।
और यहाँ के नाम पहचान अगर मुस्लिम शासन के पहले या इस्लाम जो भारत में आया उससे पहले की बात करें तो क्या यहाँ पर किसी का नाम मोहम्मद हो सकता था?
बिल्कुल नहीं।
क्या मुजफ्फर हो सकता था? मुराद हो सकता था? ये सारे के सारे नाम नहीं हो सकते थे। ये सारे नाम जो थे अरबी नाम है।
जी।
लेकिन जब यहाँ धर्म परिवर्तित किया गया तो नाम भी बदले गए। धर्म परिवर्तित किया गया तो पहनावा ओढ़ावा भी बदलने लगा।
जी।
धर्म परिवर्तित किया गया तो जीवन की पूरी शैली बदलने लगी।
जी।
धर्म परिवर्तन हुआ तो ये लोग मक्का मदीना की तरफ देखते हुए वही की परंपराओं का निर्वहन करने लगे। समस्या इस सांस्कृतिक परिवर्तन से है, इसलिए ये जो संघर्ष है संस्कृतियों का संघर्ष है।
जी।
और यही बात बार-बार कही जाती है कि 75 साल की बात क्यों की जाती है, क्योंकि 75 साल देश की आज़ादी की बात है।
जी।
मुस्लिम शासन के बाद British ने भारत पर कब्जा कर लिया, अंग्रेजों का कब्जा हुआ, 200 साल से ज्यादा समय तक अंग्रेजों ने यहां पर शासन किया।
जी।
लेकिन उस शासन के दौरान भी क्या क्रिश्चियनिटी को इतना बढ़ावा मिला?
जी।
क्रिश्चियन पहचान के साथ यहां पर वो इतने ज्यादा शहर बने, उसके परिवर्तन की बयार तेजी से बढ़ी।
जी।
लेकिन उस परिवर्तन के बावजूद, उस समय के बावजूद जब हमने खुद का शासन स्थापित किया, उसके बाद भी हम उस समय की पहचान के साथ ही आगे बढ़ते रहे जो कि हमारी अपनी पहचान नहीं थी, चाहे इस्लाम के शासन की बात हो या British के शासन की बात हो। धीरे धीरे ये कवायद चलती रही। लॉर्ड माउंटबेटन के नाम से, लॉर्ड हार्डिंग के नाम से जो हॉस्पिटल है, सुचेता कृपलानी के नाम से होना चाहिए, और हुआ भी।
जी।
तो उसी तरीके से अचानक से ये चीजें नहीं हुई है, मांग बहुत पहले से थी, लेकिन तुष्टिकरण की राजनीति करने वाली पार्टियों ने इस तरीके का माहौल बना दिया कि मुसलमानों को उन नामों से ज्यादा प्यार होना चाहिए जो कि बाहर से लाए हुए हैं, उन शासकों से ज्यादा प्यार होना चाहिए जो कि बाहर से आए हुए हैं।
जी। जी। जी।
अगर किसी भी देश के जो अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता, अपने मिट्टी से जिसका लगाव रहेगा, वो किसी भी स्तर पर विदेशियों से प्रेम नहीं कर सकता। लेकिन हिंदुस्तान के मुसलमानों की यह समस्या है कि अगर इनसे पूछा जाए आदर्श कौन है, तो इन्हें अकबर, बाबर, हुमायूं, इल्तुतमिश, खिलजी ये लोग नजर आएंगे योद्धा के तौर पर। वो पाकिस्तान के भी जो योद्धा, जो इनका नाम का जिक्र किया गया है, वो तो पाकिस्तान के लिए भी शर्म की बात है, हिंदुस्तान की बात ही अलग है, क्योंकि ये आपके देश के ऊपर आक्रमण करके जबरदस्ती शासन करने वाले लोग हैं। और आप अगर हिंदुस्तान में पैदा हुए, आपने धर्म बदल लिया, इसका मतलब ये नहीं है कि देश राष्ट्र से प्रेम भी बदल लिया।
जी।
तो इन दोनों के बीच के अंतर को समझना चाहिए और जिस दिन इस अंतर को समझ लेगा, सरकार समझ लेगी और सरकार उस तुष्टिकरण से दूर हो जाएगी। यहां के मुसलमान ये समझ लेंगे कि हमारी पहचान अगर हिंदुस्तानी है तो हमको उसी संस्कृति के हिस्सा के तौर पर रहना चाहिए जो कि हजारों सालों में यहां पर बनी है।
जी।
तो उस दिन वो भी उस विदेशी पहचान से अपने आप को दूर कर लेगा। लेकिन यहां पर न तो तुष्टिकरण की राजनीति खत्म हो रही है और न ही दूसरे तरफ के यहां के मुसलमान ये समझने के लिए तैयार हैं कि उनकी पहचान अरब से नहीं है, उनकी पहचान सऊदी अरब, इराक, ईरान से नहीं है, उनकी पहचान हिंदुस्तान से है। तो अगर हिंदुस्तान से जिसकी पहचान है वो हिंदुस्तानी संस्कृति के साथ रहे, वो विदेशी उधार ली हुई संस्कृति के साथ न रहे। और इसलिए नाम बदलने की कवायद हो रही है।
जी।
नाम क्यों बदला जा रहा है, जिस पर कई बार सवाल उठाए जा रहे थे कि ये नाम बदलने से क्या होगा।
जी।
लेकिन ये बात तो इससे भी होती है, उठना ये भी चाहिए कि मुगल सराय नाम क्या प्राचीन काल में रखा गया था?
मुगल शासन में रखा गया था।
2000 साल पहले तो नहीं रखा गया था। या फिर मुजफ्फरनगर, मुजफ्फराबाद, मुरादाबाद, ये नाम क्या उस जगह के, या फिर फैजाबाद की बात है जो अयोध्या हो गया है, या प्रयागराज की बात है जो पहले इलाहाबाद था, ये 2000 साल पहले था। या फिर जब वो नाम रखा गया तो क्या उसका उसी समय अस्तित्व आया था? उससे पहले भी उसके कुछ नाम होंगे जिसको बदला गया। अगर वो बदल सकता है अपने शासन में, अपने सत्ता के मद में चूर होकर, तो हम फिर ये क्यों नहीं बदल सकते? पुराना नाम वापस क्यों नहीं रख सकते? अपनी पहचान को फिर से जीवित करने की कोशिश क्यों नहीं कर सकते? और यही कवायद की जा रही है और ये कवायद अब अंतिम रूप से है।
जी।
अब ऐसा होगा कि उत्तर प्रदेश में ये एक दो नामों की चर्चा नहीं होगी। अचानक से जो लिस्ट तैयार की गई है उसमें 100 के करीब शहरों का नाम बदल दिया जाएगा और फिर वो धीरे-धीरे डिसेंट्रलाइज होते हुए जिला से ब्लॉक, ब्लॉक से गांव और फिर मोहल्ला के स्तर पर चलेगा।
जी।
वो मोहल्लों का नाम भी बदला जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
जी हाँ, तो एक बार फिर यूपी में शहरों का नाम बदलने की मांग तेज हो गई है। इस बार ये मांग उठाई है केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने। उनकी मांग है कि मुजफ्फरनगर का नाम बदला जाए। उनका कहना है कि इससे मुगलों की निशानी मिट जाएगी। यानी एक तरफ तो पहले एनसीईआरटी की हिस्ट्री बुक से मुस्लिम हिस्ट्री को हटाया गया, अब मुगल शासन में रखे गए कई शहरों के नाम भी एक एक कर बदले जा रहे हैं या बदलने की मांग उठ रही है, जिससे तो ऐसा लग रहा है कि जल्द योगी के शासन में ही मुगलों की हर एक निशानी मिट जाएगी। किस्सा यूपी का मैं आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।